Hello friends, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल TheeTube में।
मान लो दोस्तों आपको कोई digitally printed 100 pages hard copy देता है और बोलता है कि जाओ इसे soft copy में कन्वर्ट करके लाओ। मान लो आपको आपका बॉस ही ऐसा बोलता है तो आपको तो करना ही होगा, लेकिन इतना ज़्यादा पेजेस टाइप करना इजी काम नहीं है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप किसी भी digitally printed hard copy को soft copy में कन्वर्ट कर सकते हो ईजिली। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। मान लो ये कोई बुकलेट है जिसके पेजेस को आप soft copy, editable text file और word फाइल या pdf में कन्वर्ट करना चाहते हो, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जिन जिन पेजेस का आपको soft copy या एडिटेबल टेक्स्ट फाइल में कन्वर्ट करना है उसका photo ले लेना है आपको मोबाइल से और उसे अपने Laptop में ट्रांसफ़र कर लेना है, ब्लूटूथ, डाटा केबल किसी भी तरीके से, और कॉपी कर लेना है। तो दोस्तों ये वो photo है जो मैंने अभी अपने मोबाइल से लिया और ये अभी जेपीजी फाइल में है। अगर मैं आपको इसे ओपन करके दिखाऊं तो ये आपको कुछ इस टाइप का भी दिख रहा है। ये मेरा वो अभी photo है जो मैंने अपने मोबाइल से लिया और इसमें अभी कोई भी एडिटिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा और ये अभी जेपीजी फॉर्मेट में है। तो इस पिक्चर में जो भी अभी टेक्स्ट लिखा हुआ है, जो भी डिटेल दिया हुआ है, उसे मैं एडिटेबल टेक्स्ट फाइल में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। मीन्स किसी भी pdf या फिर Word फाइल में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, जहाँ से कि मैं उस टेक्स्ट को कॉपी भी कर सकता हूँ, किसी को भेज सकता हूँ। तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि कैसे आप ये कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इसे कट करना है, फिर आपको यहाँ पे Word ओपन करना है, Microsoft Word. आपको यहाँ पे ब्लैंक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपने जो पिक्चर लिया है उसे यहाँ से कॉपी कर लेना है। ये मैंने कॉपी कर लिया इस पर राइट क्लिक करके, और फिर आपको यहाँ पे कंट्रोल प्लस भी प्रेस करके पेस्ट कर देना है। ये मेरा पेस्ट हो गया। मैं इसे थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ। अब आपको क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा पोर्शन है उसे आपको क्रॉप कर लेना है। जो पिक्चर के साथ आ गया है हमारा, उसे आपको क्रॉप कर लेना है। अभी अब मैं इसे थोड़ा रिसाइज कर देता हूँ, इसको सेंटर में मूव कर देता हूँ अपने हिसाब से।
आपको इसे अपने हिसाब से रिसाइज करके, क्रॉप करके इसे सेंटर में मूव कर देना है ताकि आपका जो भी टेक्स्ट कन्वर्ट करने के बाद आए वो बीच में आए। वैसे पिक्चर की क्वालिटी थोड़ी अच्छी नहीं है तो पिक्चर की क्वालिटी अच्छी रखनी है, वैसे ये भी काम कर जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ फाइल पे जाना है। पिक्चर सेट करने के बाद फाइल पे जाके आपको सेव पे क्लिक करना है। दिस पीसी में मैं इसे डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ। टेक्स्ट फाइल, टेक्स्ट फाइल के नाम से मैंने इसे सेव कर लिया। आपको यहाँ पे pdf सेलेक्ट करना है, सेव एज टाइप में pdf, फिर आपको यहाँ पे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपको इसे कट कर लेना है। डोंट सेव, मुझे word फाइल सेव नहीं करना है। देख सकते हैं यहाँ पे ये pdf में सेव हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इसे राइट क्लिक करके ओपन विथ word के साथ ओपन कर लेना है वापस से। मैंने word फाइल से इसे pdf में सेव किया, अब फिर मैं इसे वापस word में ही ओपन कर रहा हूँ। थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पे ओपन होने में क्योंकि प्रोसेसिंग में थोड़ा टाइम लगता है। जो भी image था उसे थोड़ा टेक्स्ट में कन्वर्ट होने में टाइम लगता है। तो ये दे, दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे कन्वर्ट हो चुका है। अगर मैं आपको इसे थोड़ा जूम करके दिखाऊं तो देख सकते हो जो भी टेक्स्ट था हमारा उस image में, जेपीजी फाइल जो मैंने इसमें इंसर्ट किया था, उस जेपीजी का सारा डिटेल जो है, जो भी लिखा हुआ था उसमें यहाँ पे टेक्स्ट फाइल में कन्वर्ट हो चुका है। अब आप इसे यहाँ से कॉपी करो, जो भी करना है एडिट करो, जो करना है आप कर सकते हो। तो है ना दोस्तों, ये बहुत काम की चीज़। अब इसे आप जिस भी फाइल में सेव करना चाहते हो जाके यहाँ पे फाइल में सेव कर सकते हो, word में, pdf में, जिसमें सेव करना चाहते हो। आ, जैसे कि मैं इसे word में, अगर आप एडिटेबल फॉर्मेट में रखना चाहते हो तो इसे आप word में सेव कर लो जाके। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। ओवरऑल समराइज़ करके बताऊँ तो आपको बस photo लेना है, word में पेस्ट करना है, सेव एज pdf करना है, फिर आपको उस pdf को ओपन विथ word कर लेना है, तो आपका काम हो जाता है। ये इतना आसान है।
तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thank you.